साउथ अफ्रीका की धरती पर टीम इंडिया ने रचा इतिहास, जो बड़े बड़े दिग्गज नहीं कर पाए, वो रोहित सेना ने कर दिखाया। सिराज और विराट कोहली ने किया ऐसा काम, पूरी दुनिया कर रही है सलाम। दूसरे टेस्ट मैच में अफ्रीका में टीम इंडिया ने झंडा गाड़ दिया। वर्ल्ड कप में शमी ने मचाया था कोहराम, साउथ अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट मैच में सिराज का दिखा जलजला। दूसरी पारी में बुमराह ने तोड़ दी अफ्रीकी बल्लेबाजों की कमर। टीम इंडिया ने रच दिया ऐसा इतिहास जिसके बारे में न तो सचिन सोच पाए, न ही राहुल द्रविड़। अजीत अगरकर को भी नहीं था भरोसा, वो काम टीम इंडिया ने कर दिखाया। साउथ अफ्रीका की धरती पर जो बड़े बड़े तुर्रम खां नहीं कर पाए, वो रोहित की अगुवाई में टीम ने कर दिया। भारत को दूसरे टेस्ट मैच में मिली शानदार जीत। इस जीत के साथ ही टूट गया हार पर हार का रिकॉर्ड। साउथ अफ्रीका की धरती पर भारत ने कामयाबी का परचम लहरा दिया। बेशक वनडे सीरीज भारत ने जीती हो और टी ट्वेंटी सीरीज को ड्रॉ पर छोड़ा हो, लेकिन टेस्ट सीरीज में मुकाबला बहुत कड़ा होने वाला था, क्योंकि 27 सालों से टीम इंडिया साउथ अफ्रीका की धरती पर लगातार हारती आ रही है। कभी कोई सीरीज नहीं जीत पाई, लेकिन चलो ये सीरीज जीत नहीं पाई, ड्रॉ तो कर दिया, पर इस ड्रॉ के साथ ही एक बड़ा शर्मनाक इतिहास बनाने से साउथ अफ्रीकी टीम को रोक दिया। इस पूरे मैच में मोहम्मद सिराज का जो रूप नजर आया, उसने क्रिकेट फैंस को उनका दीवाना बना दिया। आखिरकार मोहम्मद सिराज को विराट कोहली ने ऐसा कौन सा इशारा किया जिसने पूरे मैच का रुख पलट कर रख दिया और सिराज की सिर्फ तिरपन गेंदों ने पूरे मैच में परिवर्तन ला दिया। आपको सब कुछ डिटेल में बताएँगे, लेकिन शुरुआत करते हैं सबसे पहली पारी से, जब टॉस साउथ अफ्रीका ने जीता और डीन एल्गर ने बल्लेबाजी का फैसला किया। मैच का पहला सेशन ही चल रहा था और पहले सेशन में ही साउथ अफ्रीका की पूरी टीम पचपन रनों पर ऑल आउट हो गई। इसमें मोहम्मद सिराज की गेंदों ने ऐसा आग बरसाया कि साउथ अफ्रीका की टीम उसके सामने खड़ी भी नहीं रह पाई। साउथ अफ्रीकी बल्लेबाजों के पांव कांपने लगे थे। पिछले मैच के शतकवीर डीन एल्गर की गिल्लियों को मोहम्मद सिराज की गेंद ने बिखेर दिया था। उसके बाद मोहम्मद सिराज कहां रुकने वाले थे। सिर्फ पंद्रह रन देकर सिराज ने छह विकेट हासिल किए और साउथ अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट मैच में वो कर दिखाया जो इससे पहले कभी नहीं हुआ। सिराज किसी घातक गेंदबाजी की वजह से पूरी साउथ अफ्रीका की टीम टेस्ट क्रिकेट के इतिहास के सबसे कम स्कोर में और वो भी पहले सेशन में ही ऑल आउट हो गई। अब बारी थी टीम इंडिया की, लेकिन टीम इंडिया की शुरुआत भी कुछ खास नहीं रही। पहली पारी में यशस्वी शून्य पर आउट हो गए। रोहित, शुभमन और कोहली को छोड़ दे तो बाकी कोई भी बल्लेबाज साउथ अफ्रीका के सामने टिक नहीं पाया और पहली पारी में पूरी भारतीय टीम एक सौ तिरपन रन पर ऑल आउट हो गई। लेकिन जब टीम ऑल आउट हो गई तब तक अट्ठानवे रनों की बढ़त मिल चुकी थी। अब बारी थी साउथ अफ्रीकी बल्लेबाजों की। साउथ अफ्रीकी बल्लेबाज तो आए और जबरदस्त फॉर्म में खेल रहे थे। एडन मार्करम ने शतक भी ठोका, लेकिन दूसरा कोई भी बल्लेबाज भारतीय गेंदबाजों के सामने ठहर नहीं पाया। डीन एल्गर सिर्फ बारह रन बनाकर आउट हो गए और साउथ अफ्रीका के सात बल्लेबाज तो छह का आंकड़ा भी पार नहीं कर पाए। भारत को मैच जीतने के लिए सिर्फ उन्यासी रनों की दरकार थी, जिसे भारत ने आराम से सात विकेट शेष रहते ही हासिल कर लिया और साउथ अफ्रीका की धरती पर ही एक ऐसा इतिहास रच दिया रोहित की अगुवाई में, जो अभी तक मोहम्मद अजहरुद्दीन, सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग, गौतम गंभीर और धोनी तक नहीं कर पाए थे। इस मैच के शुरू होने से पहले मोहम्मद सिराज और विराट कोहली मैदान पर बहुत देर तक एक दूसरे से बातचीत करते रहे।
मोहम्मद सिराज को कैसे गेंदबाजी करनी है, विराट ने उसके टिप्स बताए। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में यह भी दावा किया गया कि विराट कोहली बार बार मोहम्मद सिराज को उनके अंदर की शक्तियाँ याद दिला रहे थे। बार बार उनके पिता से किया गया वायदा उन्हें याद दिला रहे थे और उन्हीं वायदों को याद करके जब मोहम्मद सिराज गेंदबाजी करने मैदान पर उतरे तो आग बरसा रहे थे। विराट कोहली की यह सलाह काम आई और इसने मोहम्मद सिराज के डूबते करियर को फिर से ज़िंदा कर दिया। सिराज के बावल स्विंग का साउथ अफ्रीकी बल्लेबाजों के पास कोई तोड़ नहीं था और नतीजा एक के बाद एक दोनों पारियों में बल्लेबाज आते गए और चलते गए। पहली पारी में सिराज ने छह विकेट हासिल किया तो दूसरी पारी में मोहम्मद सिराज को एक विकेट मिला। लेकिन दूसरी पारी में सिराज की तरह बुमराह भी रौद्र अवतार में नज़र आ रहे थे। सिर्फ़ तिहत्तर गेंदों में बुमराह ने छह अफ्रीकी बल्लेबाजों को चलता कर दिया, जिसने पूरी अफ्रीकी टीम की कमर तोड़कर रख दी और यहीं पर जीत का आखिरी चौका शुभमन गिल के बल्ले से आया और गिल ने इस चौके के साथ ही इतिहास में अपना नाम दर्ज करवा लिया। अब भारत की इस जीत पर आप क्या कहना चाहते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा।